Hello friends and my dear students, welcome to my YouTube channel P K Mantra English classes. मैं हूं Prabhat Kumar Singh और आज इस वीडियो में हम line by line Hindi में पढ़ेंगे एक chapter को जिसका नाम है The Adventures of an Understudy और जिसके ऑथर है Anthony Hope. फ्रेंड्स, यूँ तो chapters का इंग्लिश के chapters या पोम्स का कोई क्लास नहीं होता, बट आज मैं इसे with special reference to new Gulmohar पढ़ाने जा रहा हूँ जिसका ये फिफ्थ chapter है। तो यदि आप हमारे चैनल पे, इससे पहले कि मैं इसे शुरू करूं, मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि आप, आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल पर आपको मिलता है एनसीईआरटी के क्लासेज 8, 9, 10, 11 और 12 और साथ में बिहार बोर्ड के इंटरमीडिएट इंग्लिश का कंप्लीट सॉल्यूशन और साथ में Gul Mohar रीडर पार्ट 7 और 8 के हर chapter का एक्सप्लेनेशन वीडियोस। तो यदि आप इनमें से किसी भी क्लासेज में पढ़ते या पढ़ाते हो तो सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को और साथ में प्रेस कर दें बेल आइकन को, जिससे हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और पहले के वीडियो ढूंढने में आपको आसानी हो। तो चलिए चलते हैं अपने स्क्रीन पर और जानते हैं इस chapter को। तो ये रहा फ्रेंड्स आपके स्क्रीन पर unit 5 The Adventures of an Understudy. सबसे पहले इनके बारे में थोड़ा सा दिया गया है, ऑथर के बारे में, सर Anthony Hope हॉकिंस के बारे में, better known as Anthony Hope, यानी शॉर्ट में इनका जो है ज़्यादा पॉपुलर नेम है Anthony Hope, was an English novelist. ये एक इंग्लिश नॉवलिस्ट थी। एक एक चीज़ का ख्याल रखेंगे, जब भी इंग्लिश नॉवलिस्ट की बात होगी तो हमें ये नहीं समझना है कि कोई इंग्लिश हिंदी संस्कृत वाली बात है, नहीं। इंग्लिश मीन्स जो इंग्लैंड के रहने वाले हैं ना, उसको हम आ, कहेंगे इंग्लिश राइटर, इंग्लिश जो भी है। इवन कि मैं आपको बता दूं, बहुत सारे लोग कहते हैं अरे प्रभात सर ना इंग्लिश टीचर है। अरे नहीं भाई, ये बिल्कुल गलत बात है, मैं इंडियन टीचर हूँ, मैं इंग्लिश टीचर नहीं हूँ। इंग्लिश टीचर का मतलब है चाहे इंग्लैंड में रहने वाला व्यक्ति हिंदी पर आए, संस्कृत पर आए, जियोग्राफी पर आए, फिजिक्स पर आए, वो इंग्लिश टीचर है। मैथ्स टीचर सही है क्योंकि मैथ्स से किसी भाषा का बोध नहीं होता। इसी प्रकार आपको आ, क्या बोलते हैं, फिजिक्स टीचर हो सकता है, बट इंग्लिश टीचर नहीं, द टीचर ऑफ इंग्लिश, ठीक है। चलिए, तो इंग्लिश नॉवेलिस्ट एंड प्लेरिट है ना, प्लेरिट जो प्ले लिखने वाले। He was a prolific writer. Prolific means intellectually है ना, इंटेलेक्चुअली प्रोडक्टिव कह लीजिए, मतलब बहुत ही बहुत कुछ, बहुत सारा वर्क जिन्होंने किया हो, अच्छे अच्छे work, works not work, work means हो गया आपको काम, बट वर्क्स मीन्स आपको ये जो लिखने वाले काम, चाहे वो पोएट्री हो, प्ले हो, जो भी जो जो चीज़ लिखते हैं उसको वर्क्स कहेंगे। स्पेशली ऑफ एडवेंचर नॉवेल्स है ना, adventure novels. But he is remembered predominantly for only two books. हाँ, प्रीडोमिनेंटली मतलब मुख्य रूप से दो बुक्स के लिए वो जाने जाते हैं, द प्रिजनर ऑफ जेंडा है ना, and its sequel Rupert of Hentzau हेंजॉ, हेंजॉ इसको पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये दो नॉवेल के लिए एक बात मैं बता दूं, ये जो पहला आपने पढ़ा the prisoner of जेंडा, ये एक्चुअली इसी का पार्ट है आपका ये chapter the adventures of an understudy. Friends, इसकी मीनिंग पहले मैं बता दूं, मैं टॉपिक्स की मीनिंग मैं भूल जाता हूं अक्सर, लेकिन चलिए इस पर चर्चा चलिए। यही नॉवेल का है। एडवेंचर्स मीन्स आप जानते होंगे रिस्की वेंचर यानी साहसिक कार्य। Of an understudy, understudy का मीनिंग आपको दिया हुआ है, an actor who takes on a particular role in a play if the usual actor is absent. कि कभी कभी मतलब रोल किसी और का है बट वो यदि एबसेंट है तो किन्हीं कारण से किसी दूसरे को करने को मिल जाए, वो वैसा रोल नहीं। पहले आप याद कर लो, यदि आप लोगों ने हिंदी मूवी देखी होगी कई बार गोविंदा की, या मान लीजिए बड़े मियाँ छोटे मियाँ में एक अमिताभ बच्चन ये और गोविंदा की एक जोड़ी इधर एक जोड़ी, तो ऐसा देखा होगा ना डबल रोल वाले फिल्मों में तो डबल रोल वाले होते हैं। तो क्या होता है कि एक आदमी है वो बीमार है या कुछ है, उसकी जगह दूसरा, गोविंदा के तो कई सारे मूवीज़ में है, है ना, उसकी जगह मतलब वो आदमी एकदम से, जैसे गोविंदा की मूवी में थी वो बड़े घर का था, दूसरा क्या था तो सड़क छाप था, तो जैसे वो उसकी अलग भाषा उसकी अलग भाषा, लेकिन उसको वो रोल करने को मिल जाता है कि भाई तुम ये बन के चलो मेरे साथ। कुछ ऐसी ही कहानी यहाँ पर भी है। चलिए ये इसके बिफोर you read में दिया गया है कि Rassendyll is travelling from England to Ruritania, है ना, रूटेनिया याद रखेंगे, रसेंडिल यही इसको नरेट कर रहा है chapter को, वो जो है इंग्लैंड से रूटेनिया रूटेनिया जा रहा है to see the coronation. Coronation means होता है ताजपोशी, वैसे मीनिंग आपके बुक में है ceremony at which someone is officially crowned king और क्वीन, यानी जो आधिकारिक रूप से जो राजा या रानी बनने का, जैसे प्रधानमंत्री बनने का स्वेरिंग इन सेरेमनी होता है, वैसे ही जब पहले राजा महाराजाओं की होती है तो उसको कोरोनेशन यानी कि ताजपोशी कहेंगे शॉर्ट में हिंदी में कहे तो। तो वो देखने जा रहा था of King Rudolf. A chance meeting in the woods brings Rassendyll and Rudolf face to face and they discover that they look exactly alike. एक बार क्या हुआ था कि ये जो रसेंडिल है, यानी जो नरेटर कह लीजिए, जो ये नरेट कर रहा है इस स्टोरी को, और वो जो किंग रोडोल्फ वो एक बार वो वुड्स में मिले थे। वुड्स आपको याद होगा, मैं अपने वीडियोस में बताता रहता हूँ, है ना। वुड्स का मतलब होता है जंगल, वुड मीन्स लकड़ी भी जंगल भी, लेकिन वुड्स मीन्स केवल और केवल जंगल, फॉरेस्ट, है ना। वहाँ मिले थे चांस से और दोनों का चेहरा ना एकदम एकदम से अलाइक था, एकदम सेम था। Even their hair is the same shade, यहाँ तक कि उनके जो बाल थे वो भी सेम कलर के थे। कैसे? और ब्रिलियंट रेड, चमकते हुए लाल टाइप के बाल, the colour of the Rudolf royal Elphberg family. Actually क्या है कि वो जैसे होता है ना कि मान लीजिए अकबर मुगल वंश के थे, तो वैसे ही ये एल्फ एल्फबर्ग वंश के परिवार के कह लीजिए ये थे, तो एकदम सेम वैसे ही बाल इसके भी मिल रहे थे रसेंडिल के, इसीलिए आप समझ गए होंगे, यानी कि वो उसका रोल प्ले करेगा।
सेकेंड पैराग्राफ में the next day Rudolf is found unconscious, है ना, अगले दिन वो बेहोश रहता है, and unable to attend his coronation, है ना, तो अपना कोरोनेशन अभी बताया ही, ताजपोशी है, है ना, तो वो नहीं, नहीं कर पा रहा होता है, मतलब नहीं कर पाने के लायक होता है। But the show must go on, लेकिन भाई काम तो चलना चाहिए, the show must go on, ये आपको याद रखेंगे। ये वर्ड, ये सेंटेंस, ये फ्रेज जो भी कह लीजिए, ये बहुत चलता है, फिल्मों में भी चलता है, क्लासेस में भी चलता है, आपके लाइफ में भी आएगा। जैसे कोरोना से पूरी दुनिया थमी हुई है, कितने दिन तक लॉकडाउन रहेगी, तो इसलिए लॉकडाउन को खोलकर अनलॉक चल रहा है, यानी कि चाहे कितनी भी मुसीबत हो, the show must go on. Or else the king's, चलिए, or else the king's half brother, half brother के दो मीनिंग होते हैं, एक तो सगे भाई भी होते हैं, लेकिन यहाँ पर समझ लीजिए, और दूसरा मीनिंग होता है स्टेप ब्रदर यानी सौतेला भाई। तो उसका सौतेला भाई है एंड एनिमी समझ लीजिए, और वो दुश्मन भी है, ब्लैक माइकल है ना, नाम है ये, द ड्यूक ऑफ स्ट्रेसलॉ, हाँ स्ट्रेलसॉ है ना, वो ड्यूक है। ड्यूक भी एक तरह से छोटा राजा सामंत कह लीजिए वो होता है। Will take over the throne, यदि ये नहीं वहाँ पर आज गद्दी संभालेगा तो इसकी जगह उसका वो सौतेला भाई जो है थ्रोन, थ्रोन मीन्स गद्दी, राजगद्दी है ना, जो राजाओं की होती है वो ले लेगा, है ना। जैसे हम कहते हैं ना नेता की कुर्सी, प्रधानमंत्री की कुर्सी, तो वैसे थ्रोन गद्दी जो है। For the sake of Ruritania Rassendyll must pretend to be Rudolf, है ना, तो रूटेनिया यानी जो वो राज्य है उसके भलाई के लिए उस जो है वो रसेंडिल को निश्चित रूप से जो प्रिटेंड करना होगा, बहाना करना होगा रुडोल्फ होने का, फॉर the day है ना, उस दिन के लिए, and take part in the coronation, और उस कोरोनेशन में यानी उस ताजपोशी में उसको भाग लेना पड़ेगा। द किंग्स फ्रेंड्स कॉलोनल, वैसे आप पढ़ सकते हैं बट ये होता है कर्नल हिंदी में, है ना। किंग का एक फ्रेंड है जो आ, आ, मतलब फ्रेंड भी है और कर, वो कर्नल भी है। जैसे आपने देखा होगा रामायण सीरियल लॉकडाउन के अंदर देखा होगा तो उसमें देखा होगा कि आर्य सुमंत्र जो थे वो दशरथ के महामंत्री भी थे, हालांकि बाद में राम के भी वो महामंत्री रहे, और वो जो है फ्रेंड भी रहे हैं, या बहुत सारे में महाभारत वगैरह में भी है। तो ये जो है सो उसके फ्रेंड थे और उस कर्नल का नाम था सैप्ट, याद रखेंगे ये। And the Fritz and Fritz, दो ये विश्वास पात्र थे। फ्रिज वॉन है ना, Tarlenheim, Tarlenheim promise to help, but will Rassendyll manage to deceive, क्या ब्लैक माइकल क्या वो उसको डिसीव कर पाएगा, धोखा दे पाएगा उस ब्लैक माइकल को, क्योंकि जो एनिमी होता है इस तरह के जो बुरे आत्मा के लोग होते हैं वो बड़े होशियार होते हैं। एंड प्रिंसेस फ्लेविया, और प्रिंसेस फ्लेविया को खास करके दो लोगों को, एक तो ये इसका हाफ ब्रदर था और ये कौन थी प्रिंसेस फ्लेविया, ये थे फियांसे, द वुमन, यहाँ दिया भी हुआ है, the woman who Rudolf is engage to marriage, इसकी इंगेजमेंट हो चुकी है, यानी फियांसे यानी मंगेतर। Read on to find out क्या हुआ, इसके लिए चलिए पढ़ते हैं। पैरा वन से है, द गेम हैड बिगन, खेल शुरू हो चुका था। The cool morning air streaming in through the window, और खिड़की से होकर के जो है सो किसकी खिड़की, तो विंडो ऑफ द ट्रेन से एकदम शांत ठंडी हवा चल रही थी।
इससे क्या हुआ तो क्लियर्ड माई हेड, मेरा माथा थोड़ा सा अब साफ हुआ। And I was able to take in, take in means ये नहीं लेना नहीं, समझना। All Sapt said to me, जो जो चीज़ें वो यानी ये सिखा रहा था, समझ रहे हैं, ट्रेन में इसको लेके जाया जा रहा था कि भाई तुम्हें आज राजा बनना है, तुम इसकी तरह देखते हो, दिखते हो। तो उसका जो दोस्त था, जो जो आ, आपका कर्नल था सैप्ट, तो वो इसको समझा रहा है, वही कह रहा है कि इन ऑल, है ना, take in all Sapt said to me, जो जो वो कह रहा था उसको मैं समझने लायक हो गया था, यानी मिजाज मेरा सही हो गया था। He was wonderful, है ना, वो वंडरफुल था यानी Sapt. He began at once to instruct me, वह जो है अचानक से वो जो है आ, मुझे समझाने लगा, इंस्ट्रक्शन देने लगा। In the history of my past life, कि मेरा पास्ट लाइफ क्या था, मतलब आज से पहले तक का लाइफ क्या था, ऑफ my family, कि भाई तुम्हारे परिवार में, यानी इस जो ओरिजिनल जो रुडोल्फ है उसकी जगह तो ये रसेंडिल जा रहा है ना, तो वो रुडोल्फ में के मतलब क्या पास्ट है उसका, क्या फैमिली है, ऑफ my test, क्या तुम्हारी पसंद नापसंद है, जैसा मैंने कहा ना फिल्मों में होता है <clears throat> एक की जगह दूसरे को रखा जाता है, वैसे ही है ना, क्या क्या परसूट्स है, यानी धंधा पेशा, क्या क्या काम करते हो, क्या क्या वीकनेसेस है, क्या क्या कमजोरियां हैं, कौन से फ्रेंड्स हैं, कौन से कंपेनियन है, साथी हैं, सर्वेंट्स, कौन से दास लोग हैं। He told me the etiquette, etiquette का मीनिंग भी आपके बुक में दिया हुआ है, formal rules for polite behaviour at the court. Court means याद रखेंगे केवल वो कोर्ट कचहरी जहाँ जज वकील होते हैं वो नहीं, राजा की बात होगी तो कोर्ट का सिर्फ एक मीनिंग होगा और वो होगा राज दरबार यानी दरबार, है ना। तो कि कैसे वहाँ कोर्ट में बिहेवियर कर, बिहेव करना है ऑफ the रूट्रेनियन कोर्ट, है ना, रूट्रेनियन जो राज दरबार है, and promise to be constantly at my elbow, और कहा कि मैं आपके एकदम एल्बो में रहूँगा, यानी एकदम आपके आसपास साये बन के रहूँगा, टू पॉइंट आउट एवरीबडी, कि मैं बताता रहूँगा कौन क्या है, ऐसे तो ये तो बिल्कुल पहचानेगा नहीं, whom I ought to know, जिसे कि आपको यानी मुझे जानना चाहिए, यानी रसंडिल को जान जानना चाहिए। एट हाफ पास्ट नाइन, यानी लगभग साढ़े नौ बजे, looking out at the of the window, मैंने खिड़की के बाहर देखा, I saw the towers of a great city, है ना, बड़े बड़े टावर्स बने हुए थे एक बड़े सिटी का, बड़े नगर का। ग्रेट मीन्स भी याद रखेंगे केवल महान नहीं, बड़ा भी होता है। योर कैपिटल माई लीज, है ना, आपकी राजधानी है ना, माई लीज, इसको लीज पढ़ेंगे, लीग नहीं। अब माई लीज क्या है तो मीनिंग दिया हुआ respectful manner of addressing the lord, है ना, प्रभु को, भगवान को, राजा को एड्रेस करने का यानी संबोधित करने का एक मैनर है, ठीक है। That he served and obeyed here. Sapt jokingly call Rassendyll his liege, है ना, जोकिंगली कि भाई महाराज कहेगा कैसे नहीं, अब भाई आ गया तो यहाँ से तो हमें रोल करना है, तो महाराज हुजूर, यानी माई लीज मीन समझिए ना, आ, मतलब माई लॉर्ड कह लीजिए या हुजूर महाराज कह लीजिए, है ना, आपकी राजधानी हुजूर, आपका आपकी राजधानी महाराज, जहाँ पना जो भी कह लीजिए। ग्रिंड, ग्रिंड मीन्स खिखियाना, मतलब थोड़ा सा दांत निपोड़ना कह लीजिए उसको, दांत दिखाना, मुस्कुराना। Old Sapt with a wave of his hand, अपना हाथ हिलाते हुए, लीनिंग फॉरवर्ड, है ना, आगे की ओर ऐसे सिर झुका के नहीं कहते हैं, ये आपकी राजधानी है जहाँ पना, है ना। वैसे ही he laid his finger on my pulse, और हाँ एक बात, उसने मेरे पल्स पर, पल्स समझते हैं दाल भी होता है, वैसे यहाँ पर नब्ज नारी, हाथ का जो ये छू करके कई बार आपको डॉक्टर वगैरह बुखार वगैरह का बताते हैं वैसे ही, लेकिन यहाँ वो पल्स नब्ज कि भाई धड़कनें कितनी तेज़ चल रही है, तो लिटिल टू क्विक वो कहता है, सेड ही, है ना, थोड़ा सा फास्ट है, यानी धड़कन आपकी बढ़ी हुई है, यानी इसको कम करो भाई, घबराना नहीं है, है ना। अच्छा एक चीज़ आपने गौर किया, यहाँ सेड ही है, है ना, सेड ही का मतलब हो गया। अब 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 मैं ये क्यों दिखा रहा हूँ, तो एक्चुअली क्या है कि मैं आपके लिए तो अभी बहुत सारे कम ग्रामर के वीडियोज़ में बनाया हूँ, लेकिन जल्द शुरू होगा, पहले ये चैप्टर्स कुछ खत्म हो जाए तो मैं अपने कोचिंग में इस बात की चर्चा करता रहता हूँ। जब मैं सेंटेंस पढ़ाता हूँ तो उसमें बताता हूँ सब्जेक्ट के बारे में, सब्जेक्ट के बारे में बताता हूँ कि आप हिंदी में लिखते हैं कि वह बोला, ठीक है, बोला वह नहीं हो सकता है, लेकिन ही लेकिन इंग्लिश और संस्कृत में पहले वर्ब और फिर सब्जेक्ट भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। संस्कृत में जो है इसी प्रकार से आप कह सकते हैं कि सह अवदत, ये तो सही है ही कि वह बोला, अवदत सह भी बोल सकते हैं। इसी प्रकार हिंदी इंग्लिश में आप देख लीजिए, ही सेड तो होगा, ही सेड ही भी होगा। इन हिज ग्रम्बलिंग टोन, थोड़ा ग्रम्बल करते हुए आगे बढ़ते हैं। और I am not made of a stone, I exclaimed. अरे भैया मैं पत्थर का नहीं बना हूँ, मतलब धड़कन तो होगी नहीं इतने बड़े चीज़ों को देखकर पहली बार राजा बन के जाना, मैं तो सिंपल सा आदमी। यू विल डू, अरे आप कर लोगे, said he with a nod, सिर हिलाकर। Then he paused and looking at us, फिर हम सब पर देखने लगा। Said quietly, God send we may be alive tonight, है ना। गॉड सेंड, गॉड सेंड मतलब होता है prayer to God for wishing for something desired, कि हम लोग आज रात को अलाइव रहे, मतलब यानी कि दुश्मनी है तो एक बार तो उसको अनकॉन्शियस कर ही दिया, दोबारा यानी अटैक करेगा वो अनकॉन्शियस निश्चित रूप से उसी बात पर रहा होगा, इसी ने किया होगा। आमीन, है ना, सेड फ्रीज, आमीन आप जानते होंगे, फिर भी यहाँ दिया हुआ है तो मैं पढ़ देता हूँ। ये word used at the end of a prayer, किसी प्रेयर के एंड में हम लोग कहते हैं, meaning may it be so, कि ऐसा ही हो, नहीं कहते कि ये हो अल्लाह ये करे, तो उसमें कहते हैं आमीन, तो उसमें खास करके ज़्यादा यूज होता है। चलिए आगे हैं हम अब पेज नंबर फिफ्टी पे और पैराग्राफ नंबर सिक्स पे। द ट्रेन स्टॉप्ड, है ना, ट्रेन रुकी। Freeze and Sapt leaped out, वो एक तरह से लीप मीन्स कूदना होता है, मतलब एक तरह से कूद से गए। एंड हेल्ड द डोर, और दरवाज़ा पकड़ लिया, है ना। फॉर मी, मेरे लिए नहीं होता है, कार से निकलेंगे महाराज, बग्गी से निकलेंगे तो दरवाज़ा पकड़ लेंगे, वैसे ट्रेन का ही है। I choked down a lump, मैं ना चोक मतलब थोड़ा सा जमा ज, ज, रुक जाना, जैसे नाला चौक हो जाता है ड्रेन, तो क्या with a lump, lump means क्या गांठ सूजन, मतलब जैसे कुछ खराटा सा डर से थोड़ा सा गले में हो जाना। That rose in my throat, जो मेरे थ्रोट में गले में आ गया था। Then I settled my helmet, और फिर मैंने अपना हेलमेट रखा फर्मली ऑन माई हेड। अब यहाँ पर हेलमेट आई थिंक कि आप समझ गए होंगे, राजा वाला हेलमेट, ये वाला बाइक पे चढ़ने वाला हेलमेट नहीं जो आपने फिल्मों वगैरह में देखा होगा, मुकुट ही एक तरह से के लिए वैसा वाला नहीं, राजा को पहनने वाला एक मुकुट है, जैसे सैनिक वगैरह नहीं पहने रहते हैं, तो वैसा ही हेलमेट आप कह लीजिए इसको, तो बेटर होगा। And breathed a short prayer to God, और हाँ कि हे भगवान बचा लेना बचा लेना आज, है ना, नहीं तो भाई पकड़े जाएंगे तो फिर बड़ी गड़बड़ हो जाएगी ना। The last thing I did was to feel If my revolver was handy, कि भाई मेरा रिवॉल्वर जो है हैंडी है कि नहीं, मतलब हमारे पास है कि नहीं। And my sword loose in scabbard, ऐसा भी तो नहीं कि वो जो हमारा जो सोर्ड भी है, अच्छा नए ज़माने के राजा है तो गन भी है, लेकिन वो तलवार तो है ही, राजाओं की शान होती है। स्कैबर्ड मीन्स आप जानते होंगे, नहीं तो इसको मैं बोलूँगा यदि आप नहीं जानते तो उसको एकदम रट लो, एक सौ बार कम से कम रटो। स्कैबर्ड मीन्स होता है मयान। मयान क्या, चलिए यहाँ मीनिंग पहले पढ़ देता हूँ। मेटल और leather cover for the blade of a sword, यानी जिसमें हम तलवार रखते हैं। कहते हैं ना एक मयान में दो तलवार नहीं रह सकता, तो हिंदी में मयान हुआ, स्कैबर्ड जिसमें तलवार रखते हैं उसका कवर कह लीजिए। Then I stepped on to the platform, फिर मैंने अपना कदम रखा प्लेटफॉर्म पर of the station at an Strelsau Strelsau. चलिए नेक्स्ट है the bells throughout the city broke out, पूरे शहर में जो है, पूरे नगर में जो है घंटा बजने लगा। इनटू ए जॉयफुल पील, है ना, एक खुशी भरे पील, पील मीन्स झनझनाहट, गरज कह लीजिए, उन घंटे की ध्वनि कह लीजिए, नाद कह लीजिए, जो भी कह लीजिए, मतलब बजने लगे भी महाराज आ गए, इशारा हो गया होगा। The sound of a military band and of men cheering struck my ear, है ना। और यही नहीं, फिर मिलिट्री बैंड भी आया, राजा महाराजा कहीं भी आज भी प्रधानमंत्री भी उतरते हैं तो उनको सलामी दी जाती है, वैसे ही समझ लीजिए। The sound of military band and men cheering struck my ear. King Rudolf of the fifth the fifth was in the good city of Strelsau, है ना, समझ गया ना, यानी कि किंग रुडोल्फ ये कौन से थे, पाँचवें, यानी मतलब यही नकली, तो समझ लीजिए कि वो आए गए थे। लेकिन and they shouted outside God save the king, है ना, ये हम लोग नरेशन बनाते हैं उसमें ये वर्ड पढ़ते हैं, गॉड सेव द किंग, यानी भगवान राजा को दीर्घायु करे, बचाए, है ना, रक्षा करे हमारे राजा की। ओल्ड सैप्स माउथ, वही जो कर्नल था, रिंकल्ड इनटू स्माइल, थोड़ा सा मुस्कुराया, God save 'em both, 'em both समझे, देम बोथ, यानी भगवान दोनों को बचाइए, मतलब थोड़ा सा धीरे से बोला, क्योंकि ये तो जान रहा है कि भाई आज इसका भी बचना जरूरी है और जो ओरिजिनल रुडोल्फ है उनका भी बचना जरूरी है। ही विस्पर्ड करेज लैड, जरा साहस रखो। अब यहाँ पर लैड, लैड मीन्स छोकरा, मतलब बॉय, ए मैन, जरा साहस रखो, मतलब वो जो प्रेयर वगैरह करने लगा इसलिए। And I felt his hand press my arm, मुझे लगा कि वो मेरे आर्म को थोड़ा प्रेस करा कि भाई थोड़ा सा धैर्य रखो। A group of officer stood awaiting me, एक अधिकारियों का समूह मेरा इंतजार कर रहे थे। At their head was a tall old man, और उनके हेड मतलब वो उसके सिर पर नहीं, उसके आगे सबसे आगे एक ओल्ड मैन था, कवर्ड विथ मेडल, जिसके ऊपर बहुत सारे सीने पे मेडल्स लगे थे। जो जितना बड़ा अधिकारी होगा उसके ऊपर उतने मेडल्स लगे होंगे। एंड इन मिलिट्री यूनिफॉर्म, और मिलिट्री यूनिफॉर्म में था, सीधी सी बात है उन सबका सेनाध्यक्ष रहा होगा। नाम क्या था, तो मार्शल स्ट्रेकेंस, ठीक है, विस्पर्ड सैप्ट, है ना, वो धीरे से बोला कि ये जो है मार्शल स्ट्रेकेंस है। And I knew that I was in the presence of the most famous veteran of the, है ना, रूट्रीनियन आर्मी की। मैं समझ गया था कि ये सबसे जो है फेमस वेटरेन होगा। वेटरेन का मीनिंग भी दिया हुआ है यहाँ पर, वैसे उस्ताद होता है। Someone who has had long experience in the army and is a is in a very high and respected position, जो बहुत दिन से आर्मी में रहा और रिस्पेक्टेड हो। सही बात है, जब पुराना होगा तभी तो आज भी जो आर्मी के जो अध्यक्ष बनते हैं वो ओल्ड ही हो जाते हैं, तभी वो, वो होते हैं, नहीं तो ऐसे तो जो हमारे फौजी जवान हैं वो सब तो एकदम से यंग होते हैं, बट जैसे जैसे उनका रैंक बढ़ता जाएगा तो उम्र बढ़ने के साथ साथ प्रमोशन मिलता है तो उनकी नौकरी भी बढ़ती जाती है।
नेक्स्ट है the marshal saluted me in a few loyal words, है ना, जैसे होता है महाराजा धीराज फलाने की जय हो, इस तरह से करके। I accepted his greetings very suavely, मैंने उसके अभिनंदन को स्वीकार किया बड़े ही सॉवली से। Suavely means in a way that is confident and elegant but not sincere. बहुत सिंसियर तो नहीं लेकिन कॉन्फिडेंस के साथ कि हाँ भाई ठीक है तुम सलामी दे रहे हो तो मैं <laughs> ठीक है। And received the compliments of a large number of distinguished guest, वहाँ पर जो भी जो खास मेहमान थे उन सबके द्वारा भी जो है हमारे लिए जो है अच्छे अच्छे शब्द कहे गए। No one revealed the least suspicion, हाँ किसी ने भी थोड़ा भी सस्पिशन, किसी को भी शंका नहीं हुई। So I felt my nerve returning, इसलिए मुझे लगा, I felt my nerve returning का मीनिंग दिया हुआ, I found myself becoming more confident and courageous, है ना, थोड़ा कॉन्फिडेंस आने लगा अभी चलो अभी तक तो कोई नहीं पहचाने नहीं, मैं ठीक ठीक रोल कर रहा हूँ तो कॉन्फिडेंस होता है। And the troubled beating of my heart subsiding, subsiding means होता है बिकमिंग स्लोअर, यानी दिल की जो धड़कनें बहुत तेज़ थी वो अब कम हो रही थी। Presently I mounted my horse, फिर मैं उसके बाद अपने घोड़े पे चढ़ा and started to ride through the streets, और फिर गलियों से होकर गुजरने लगा। विथ द मार्शल, जो मार्शल मेरे साथ था, ऑन द राइट, वो मेरे दाहिनी तरफ चल रहा था, and Sapt on my left, और जो ये सेप्ट थे वो मेरे लेफ्ट, है ना, यानी ये दो खास लोग निश्चित रूप से थे। जैसे आज मैं जब इस वीडियो की शूटिंग कर रहा हूँ थर्ड, थर्ड जुलाई को, तो वहीं आज नरेंद्र मोदी जी की तस्वीर वायरल हुई है, जो वो लेह में गए हैं, लद्दाख में गए हैं, तो उनके लेफ्ट साइड में सल थल सेनाध्यक्ष है और दूसरी तरफ जो सी डी एस हैं, है ना, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, तो वे दोनों सबसे मतलब प्रमुख हुए। तो वैसे ही एक तरफ ये था, एक तरफ ये था। The scene was brilliant as we rode slowly to where the royal palace stood, है ना, सीन जो है बहुत ही बेहतरीन था, ब्रिलियंट था। एज वी रोड, जब हम लोग राइड से रोड बना स्लोली, है ना, कहाँ पर गए तो where the royal palace palace stood, है ना, जहाँ पर कि शाही महल था, पैलेस माने महल खड़ा था, यानी बना हुआ था। Every house was hung with, यानी उसके आसपास के जितने भी हाउस थे वो सब hung with red and decorated with flags, वो सब जो है सो रेड थे और फ्लैग्स से भरे हुए थे। द स्ट्रीट्स वर लाइंड, है ना, स्ट्रीट एकदम लाइनिंग पे थे, विथ रेज्ड सीट्स, सब पे सीट्स बने हुए थे। ऑन ईच साइड, दोनों साइड। आई पास्ड अलॉन्ग, यानी वहाँ लोग भी थे। बोइंग दिस वे, है ना, यानी लोगों की लाइन थी, सब अपना जो है बोइंग, बो मीन्स सिर झुकाना, तो this way and that under a shower of cheers, है ना, और खुशियों का मतलब ये शावर था, ब्लेसिंग्स था, यानी आशीर्वाद दे रहे थे। एंड वेविंग हैंडकरचिप्स, और हाँ रुमाल हिला करके जो है वो वेव कर रहे थे। द बालकनीज वर, यानी बालकनी जिसको कहते हैं, the balconies were full of brightly dressed ladies, है ना, वो चमकीले ड्रेस से पहने हुए महिलाओं से भरे हुए थे बालकनी, जो क्लैप्ड दियर हैंड, जो अब तालियां बजा रही थी। एंड कर्टसीड, कर्टसीड मीन्स होता है कर्टसी से बना है, कर्टसी मीन्स झुककर सलाम करना, तो सब झुक झुक करके सलाम कर रहे थे। A torrent of red roses fell on me, तभी एक टोरेंट मीन्स हो गया बौछार कह लीजिए, एक धार कह लीजिए, है ना, लाल गुलाब के मेरे ऊपर पड़ा। वन ब्लूम, एक कली या फूल कह लीजिए, bloom means lodged in my horse's mane, हॉर्समैन मीन्स हो गया, मेन मीन्स होता है आपको घोड़े या शेर जो लायन वगैरह है उनके गर्दन के ऊपर जो बाल होते हैं घने बाल, उसको कहते हैं। वहाँ पे आके अटक गया। अभी मैं घोड़े पे बैठा हूँ, यहाँ अटक जाएगा यानी मेरे ठीक ठीक सामने। तो क्या किया मैंने, एंड I took it, मैंने इसे ले लिया, है ना, यानी हाथ से उठा लिया, and stuck it in my coat, मैंने अपने कोट में लगा लिया। अब ये शायद रॉयल राजा की बात होती है नहीं, लेकिन इसने कर लिया। The marshal smile grimly, marshal मुस्कुराया इस पर, है ना, मार्शल को तो पता नहीं था। The red rose for Elphbergs marshal, अरे एल्फबर्ग्स के लिए ये है, है ना। Said I gaily and he nodded, gaily means cheerfully मैंने कहा और उसने नॉड किया। नॉड मीन्स सिर हिलाना, मैं बार बार बताता रहता हूँ, हामी भरना, सिर हिलाना, यहाँ पर जब भी नॉड की बात होगी तो हामी भरना। चलिए अब हम आ गए हैं पेज नंबर 51 और पैरा 14 पे। I have written गेली, है ना, गेली अभी तुरंत बताया, cheerfully and strange word it must seem, है ना। मैंने यहाँ पर गेली लिखना, लिखना मीन्स मतलब दिखाना, और strange word it must seem, but the truth is that I was giddy. Giddy means होता है shaky because of extreme excitement and energy, है ना, विथ एक्साइटमेंट, नहीं समझे, ये जो फूल वगैरह लेना और ऐसा कह देना, ये रिटर्न यही हुआ। At that moment I believed, I almost believed, मतलब उस समय मैं विश्वास करा था, समझिए लगभग विश्वास कर ही लिया था, that I was in very truth the king, कि मैं ही राजा हूँ। मतलब ऐसा फीलिंग हो रहा था, किसी को भी इतनी फीलिंग है तो क्यों बार बार होता है, आप मन को भी तो ये लगता है चलो यार सब लोग इतने कर रहे हैं, मैं ही राजा हूँ, तो एक पल के लिए तो लगता ही है, और उससे क्यों निकले आदमी, जब तक है तब तक तो सही में वो राजा ही है। Well went we went by, हम लोग गुजरे, and then the marshal turning round, फिर मार्शल पीछे घूमता है इन सैडल, सैडल मीन्स होता है जैसे वो फौजी लोग, सिपाही लोग ऐसे स्टाइल में मतलब पूरे बॉडी को सीधा करके जो घूमते हैं ना, एंड वेव्ड his hand, अपना हाथ हिलाया, मतलब कुछ इशारा किया, और नतीजा क्या हुआ, the soldiers close round us, soldiers मेरे चारों ओर आ गए, so that the crowd could not come near me, जैसे कि ताकि भीड़ जो है मेरे नज़दीक ना आ सके। जैसे प्रधानमंत्री राष्ट्रपति अभी भी आते हैं तो देखते होंगे उनके चारों ओर वो सफारी सूट पहने हुए लोग रहते हैं ना उनके सिक्योरिटी के लिए, वैसे ही आ गए। We were leaving my quarter of the city, और मैं हम लोग अपने क्वार्टर के लिए चल रहे थे, एंड एंटरिंग मतलब सॉरी से चल रहे थे, छोड़ रहे थे, लीव मीन्स, एंड एंटरिंग और एंटर कर रहे थे कहाँ, ड्यूक माइकल्स, है ना, ड्यूक माइकल वही उसका half brother. Here Black Michael, ये जो ब्लैक माइकल देखिए, ये ब्लैक मीन्स वो काला नहीं समझ लेना हमें, बी हर जगह कैपिटल है, नाम ही रहा होगा, जैसे अपने यहाँ कैसे कालू होता है वैसे ही समझ लीजिए। Black Michael of Strelsau was a hope, a hero and darling, है ना, वो स्ट्रेल्सो का एक मतलब सौतेला ही था तो भाई था, तो होप था उस राज्य का, एक हीरो था, एक डार्लिंग प्रिय था। This action of the marshal showed me more clearly than words what the state of feeling in the town must be, कि भाई आ, क्या इस आ, शहर में कैसी फीलिंग है, इस शो से मुझे पता चल रहा था। But if fate, fate F capital लिखा है यानी भाग्य, यानी ऊपर वाले का, इसलिए कैपिटल कर दिया है। मेड मी ए किंग, यदि मुझे राजा बना देती है भाग्य, बाय the way The least I could do was to play the part handsomely. कि मुझे इतना ये हो गया कि मैं हैंड हैंडसमली मीन्स होता है कि मैं अब जो अपना रोल है उसको मैं, जो पार्ट है उसको मैं हैंडसमली यानी परफेक्टली मीनिंग दिया हुआ है, परफेक्टली मैं इसको पूरा कर सकता हूँ इस रोल को, मतलब अब इतना कॉन्फिडेंस भी हो गया। Why this change in our order marshal said I. मैंने कहा कि भाई सेड I, देखिए उस समय भी मैंने कहा था पहले वर्ब फिर सब्जेक्ट हो सकता है, इंग्लिश में ऐसा होता है कि अच्छा ये बताओ मार्शल ये ऑर्डर में चेंज क्यों हुआ? ऑर्डर मीन्स क्रम में, कि मतलब पहले ये लोग दूर थे अब नज़दीक आ गए। It is more prudent sir, sire, ये सायर लेकिन सर ही आप समझे, ही मरमर्ड, वो बुदबुदाया है ना, समझ गए। यानी कहने का मतलब सबसे पहले प्रूडेंट का मीनिंग समझ लिए, sensible and careful, trying to avoid unnecessary risk, है ना। Here the king was in danger in Michael's quarter of the city and the marshal wanted to be careful by giving the king greater protection. नहीं समझे, यहाँ प्रूडेंट सर मतलब आपकी सुरक्षा के लिए, यानी जहाँ पर आपको खतरा है वहाँ पर भले ही वो हैं आपके भाई है, वो इस राज्य के हीरो माने जाते हैं अपने कारनामों से, जो बुरे आत्मा होते हैं वो लोग <laughs> दूसरों के सामने अच्छा बन करके अपने आप को अच्छा फील करा लेते हैं ना, तो वैसे ही है। लेकिन जो है यहाँ खतरा है, इसलिए हम ऐसे यहाँ सुरक्षा आपकी बढ़ा दिए हैं। और I stopped the horse, मैंने घोड़ा रोका। Let those in front ride on, है ना, उनको मेरे आगे चलने दो भाई। कई बार होते हैं ना, प्रधानमंत्री पंद्रह अगस्त को लाल किले से झंडा फहराते हैं तो देखिए कभी बच्चों से मिलने खुद आगे चले जाते हैं, वो अपने साइड वाले को कहते हैं कि नहीं भाई छोड़ दो। And I said I till they are fifty yards at, और जब तक मुझसे ना पचास गज की दूरी, फिफ्टी यार्ड्स की दूरी पर नहीं चले जाए उनको बढ़ने दो। But you Colonel Sapt and my friends, और हाँ वेट here, आप लोग रुकिए यहाँ, till I have ridden fifty yards. जब मैं, और यही नहीं आप लोग यहाँ पर रुके जब तक कि मैं फिफ्टी यार्ड्स, यानी मैं फिफ्टी यार्ड्स पीछे आप रहे, फिफ्टी यार्ड्स वो रहे और मैं बीच में रहूँगा। And see that no one is nearer to me, और हाँ याद रहे मेरे नज़दीक कोई नहीं रहेगा। I will have my people see that their king trust them, मुझे ये लगे कि भाई मेरे लोग, मेरे जो प्रजाजन है, मेरे जो नागरिक है, उनको लगे कि मैं उन पर भरोसा करता हूँ, उनके सामने बिना सिपाही के भी जा सकता हूँ। Sapt laid his hand on my arm, फिर से उसने मेरे ऊपर हाथ रखा। I shook him off, मैंने उसे थोड़ा सा हिलाया। The marshal hesitated, हालांकि मार्शल थोड़ा सा इस पर हेजिटेट करता है। एम आई, मतलब ये ऑर्डर पे, एम आई नॉट अंडरस्टूड, क्या मेरी बात नहीं समझी गई? सेड I, मैंने कहा। And the marshal give the orders, कि भाई मैंने कहा कि फिफ्टी यार्ड्स पे वो जाएंगे, आगे बढ़ेंगे, आगे वाले सैनिक हमारे नज़दीक नहीं रहेंगे, क्या मेरी बात समझ में नहीं आई? तो फिर मार्शल ने ऑर्डर दिया, भाई मार्शल ऑर्डर देगा तभी तो। I saw that Sapt smiling into his beard, कि सैप्ट जो था यही वही कर्नल, वो थोड़ा सा अपनी दाढ़ियों में, यानी वो बूढ़ा आदमी था तो थोड़ा सा दाढ़ी वाड़ी रही होगी, और वो मुस्कुरा रहा था, है ना, कि भाई ये क्या ट्रिक है अपना समझ लीजिए। But he shook his head at me, लेकिन कहा कि हाँ ठीक है, मेरे ऊपर से झुकाया। If I had been killed in in open day, open day का मतलब हो गया during the day in front of everyone, सबके सामने। A famous saying in Ruritania referring to the red colored hair of, सॉरी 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 ये तो दूसरे के लिए है, यानी कि इन ओपन डे का मतलब है during the the day in front of यानी दिन दहाड़े और सबके सामने यदि हो भी जाता है in the streets of Strelsau, Sapt's position would have been a difficult one, है ना। तो एक चीज़ और है, यहाँ कुछ हो जाता है सबके सामने, सेप्ट का पोजीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगा। सो आई राइडिंग अलोन, मैं अकेले चलता हुआ entered this barely decorated part of time, अकेले, अकेला मतलब अलोन, आगे पीछे वो लोग थे, मैं बीच में था, फिफ्टी यार्ड की दूरी थी हमसे। It was more interesting for I for for means मैं बताता रहता हूँ अपने वीडियोज़ में बिकॉज, है ना, interesting because I heard the comments of the crowd. तो मैं अकेला था तो लोगों के कमेंट्स सुन रहा था। क्या क्या कमेंट हैं देखिए, if is red he is right, अरे वो रेड है तो राइट है, है ना, यानी बाल वगैरह जो है। अब रेड इज़ राइट का यहाँ पर ये स्टार मार्क दिया हुआ है, तो मीनिंग में दिया हुआ है फेमस सेइंग इन रुट्रेनिया, ये रुट्रेनिया में एक बहुत प्रसिद्ध कहावत है, सेइंग है, referring to the red coloured hair of all members of the royal family, कि सारे जो रॉयल फैमिली के जो शाही परिवार के हैं, राजा के परिवार के लोग हैं, उन सब के ना बाल थोड़े रेड से हैं। क्राइड एन ओल्ड वुमन, तो कहा कि भाई रेड है तो राइट है। I laughed and took off my helmet, फिर मैंने अपना हेलमेट भी उतार लिया, so that she might see that I was of the right colour, कि और अच्छे से देख ले वो महिला। And the crowd cheered me at that, और इस पर जब मैंने अपना हेलमेट हटाया तो वो हेलमेट मैं पहले भी बता चुका हूँ, बाइक वाला नहीं, तो सब लोग खुश हो गए। He looks paler than usual, हाँ सेड वन, लेकिन जितना यूजुअल होना चाहिए थोड़ा सा पेल, थोड़ा सा फीका दिखता है। Is a bigger man than I thought, अरे ये तो बड़ा आदमी है जो मैंने सोचा था, said another. So he had a good jaw, अरे अच्छा जबड़ा मतलब चेहरा हट्टा खट्टा, under that beard after all, उस दाढ़ी के नीचे, कमेंटेड ए थर्ड, तीसरे ने ये कमेंट किया। फ्रेंड्स ये लगभग आधे घंटा का वीडियो हो चुका है और थ्री पेजेस अभी स्टिल बाकी है। यदि मैं वो सारा का बनाऊंगा तो ये फोर्टी फिफ्टी मिनट्स के हो जाएंगे और इतने लंबे वीडियोज़ को अपलोड करने में भी प्रॉब्लम है और लोगों को देखने में भी प्रॉब्लम है। तो मैं इसको यहीं पर एंड करता हूँ, लेकिन आप आगे बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है क्योंकि यहाँ तक तो अभी फर्स्ट सीन ही है, तो ये समझ लीजिए इंटरवल ही है, तो आगे ज़रूर आप इसका सेकेंड पार्ट को देख लें। और आप उससे पहले मैं चाहूँगा वीडियो को इसको लाइक आप ज़रूर कर दें, है ना, और हो सके तो अपने नियर एंड डियर को शेयर भी करें। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लें। और हाँ, वो लिंक डिस्क्रिप्शन में है पार्ट टू का, अब अभी आपको यहाँ ऊपर आई बटन में भी आ, आ, मिल जाएगा। और इसके अलावा अब मुझे लग रहा है आपको अपर लेफ्ट साइड में दिख रहा होगा, तो यहाँ से क्लिक करके आप पार्ट टू को देख सकते हैं। कैसा लगा हमारा वीडियो, बहुत सारे लोगों ने डिमांड किया था, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस पार्ट को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।